Manmohan Singh की सरकार में विपक्षी दल की भूमिका बीजेपी नहीं निभा पा रही थी, बल्कि सामाजिक संगठन और CAG की रिपोर्ट ने हंगामा खड़ा कर रखा था। लेकिन 10 साल बाद सामाजिक संगठनों के आंदोलनों और या फिर CAG की रिपोर्ट कोई उन पर बात नहीं करता, क्योंकि ये साबित हो गया है कि इनका मकसद सिर्फ कांग्रेस की सरकार को बदनाम करना था। और अब तो मोदी सरकार ने CAG के ही पर कतरने की कोशिश की है, जिसे लेकर के कांग्रेस ने सवाल खड़े कर दिए हैं।
क्या Manmohan Singh के खिलाफ रची गई थी साजिश? सरकार को बदनाम करने के लिए जिस CAG रिपोर्ट को आधार बनाया गया, जांच में कुछ भी नहीं निकला और अब तो CAG को काम ही नहीं करने दिया जा रहा है। यूपीए सरकार में CAG को काम करने की पूरी आजादी मिली हुई थी। भले ही CAG ने लगातार सरकार के कामकाज पर सवाल किए और उसकी रिपोर्ट से सरकार मुश्किल में भी फंसी, लेकिन CAG के अधिकारियों पर कार्रवाई नहीं की गई। अब CAG के लिए काम करना मुश्किल हो रहा है। कांग्रेस ने इसे लेकर मोदी सरकार पर बड़े आरोप लगाए हैं। पार्टी प्रवक्ता Pawan Khera ने कहा, जिस CAG ने साल 2015 में 55 रिपोर्ट्स निकाली थी, 2023 में वही CAG बड़ी मुश्किल से रिपोर्ट्स निकाल पा रही है। भारतमाला प्रोजेक्ट में एक रुपए का काम चौदह रुपए में किया गया। एक किलोमीटर की सड़क को चार तरीके से नापकर चार किलोमीटर की सड़क बताया गया। आयुष्मान योजना के घोटाले सामने आए, जहां एक ही मोबाइल नंबर से लाखों लोग जुड़े थे, लेकिन CAG की रिपोर्ट पर मीडिया में कुछ नहीं दिखाया गया। रामलीला मैदान में भी कोई आंदोलन देखने को नहीं मिला। उल्टा CAG के जिन तीन अधिकारियों ने मोदी सरकार के घोटालों को उजागर किया, उनका ट्रांसफर कर दिया गया। अतुराव सिन्हा, जो भारतमाला प्रोजेक्ट की रिपोर्ट के प्रभारी थे, उनको दिल्ली से त्रिवेंद्रम भेज दिया। दत्त प्रसाद सूर्यकांत सिरसाट, जो आयुष्मान योजना से जुड़े ऑडिट के प्रभारी थे, इन्हें लीगल सेल में भेज दिया गया। जबकि अशोक सिन्हा, जिन्होंने आयुष्मान योजना का ऑडिट शुरू किया था, उन्हें राजभाषा में भेज दिया गया है। सबसे चौंकाने वाली बात यह है कि CAG मुंबई कार्यालय को एक ईमेल भेजा गया, जिसमें कहा गया है कि सारा ऑडिट और फील्ड वर्क रोक दिया जाए, यानी मोदी सरकार घोटाले की जांच नहीं चाहती। Pawan Khera ने कहा कि हमारे पीएम मोदी से तीन सवाल हैं। CAG को सारा फील्ड वर्क बंद करने का आदेश किसके कहने पर दिया गया? जिन CAG अधिकारियों ने घोटालों को उजागर किया, उनका ट्रांसफर क्यों किया गया? किसके निर्देश पर CAG का गला घोटा जा रहा है? स्वायत्त संस्था पर आप बुलडोजर चलाएंगे तो विपक्ष इसे कतई बर्दाश्त नहीं करेगा। db live ki report.